Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Smoothening, केराटिन एंड रिबॉन्डिंग से रिलेटेड वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगे, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज़ अगर आपने Smoothening, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाई है तो आपको अपने बालों की बहुत अच्छी वाली केयर करनी पड़ेगी, एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ेगी, क्योंकि Smoothening करवाने के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाते हैं। मैंने Smoothening करवाई है तो मुझे पता है कि Smoothening करवाने के बाद हमारे बाल ड्राई भी होते हैं, Hair fall की प्रॉब्लम भी होती है और हमारे बाल वीक भी हो जाते हैं। तो सबसे पहले तो आपको सीरम का यूज़ करना है। स्ट्रिक्स सीरम का आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा वाला लाइट वेट सीरम है। थोड़ा से ही आपको लेना है, अपने हाथों पे रब करना है और इसे लेंथ पर लगाना है। डायरेक्ट आपको इसे स्कैल्प पर नहीं लगाना, नहीं तो आपकी स्कैल्प बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगी। लेंथ पर आपको इस तरह से लगाना है और जो भी अमाउंट हाथों में बच जाए उसे आप स्कैल्प पर लगा सकते हैं, सारे बालों पर लगाइए। इससे आपके बालों में शाइन भी आएगी, आपके बालों में टेंगल्स भी नहीं पड़ेंगे। अगर टेंगल्स नहीं पड़ेंगे तो Hair fall नहीं होगा। तो गाइज़ इसके अलावा ना आपको अपने बालों को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं बांधना है, ब्रेड नहीं बनानी है, बालों को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं बांधना है, मोटे वाले रबड़ बैंड का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। इस तरह के रबड़ बैंड का आप यूज़ मत कीजिए, इससे आपके बाल फोल्ड भी हो जाएंगे, बालों में बैंड भी पड़ेगा। फिर आप जब कभी भी अपने बालों को बिल्कुल ओपन छोड़ेंगे तो आपके बालों में बैंड साफ नज़र आएगा। ये वाले रबड़ बैंड से जब हम पॉनीटेल करते हैं ना तो हमारी पॉनीटेल की लुक इतनी ज़्यादा अच्छी आती है, बट ये वाले रबड़ बैंड आपके बालों को नुकसान करेंगे, आपके बालों में बैंड पड़ जाएगा, आपके बाल फोल्ड हो जाएंगे, लुक बिल्कुल भी अच्छी Smoothening वाली लुक नहीं रह जाएगी। तो आप ये वाले रबड़ बैंड को अवॉइड ही कीजिए। मार्केट में स्क्रंचीज़ मिलते हैं, आप वो वाले स्क्रंचीज़ यूज़ कर सकते हैं। आपको अपनी कॉम्ब बिल्कुल अलग रखनी है, जो कॉम्ब सारे यूज़ करते हैं वो वाली कॉम्ब आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है। अपनी कॉम्ब बिल्कुल अलग रखिए, उसे बिल्कुल नीट एंड क्लीन रखिए। अगर आपको ऑयलिंग करनी है तो आप बिल्कुल हल्के हाथों से कोकोनट ऑयल या फिर मस्टर्ड ऑयल थोड़ा-थोड़ा बालों पर लगा सकते हैं। आप चाहे तो कॉटन की हेल्प से ऑयलिंग कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से पॉनीटेल आपको नहीं करनी है, ये वाला रबड़ बैंड आपको यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। गाइस आप इस तरह के स्क्रंचीज़ यूज़ कर सकते हैं। ये वाले scrunchies easily local market store में जस्ट टेन रुपीज़ में मिल जाते हैं। ऑनलाइन भी इसका पूरा पैकेट मिल जाता है। इसके आपको दो फोल्ड करने हैं, आप हाई पॉनीटेल भी कर सकते हैं, लो पॉनीटेल भी कर सकते हैं। इससे आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। अगर आपने Smoothening करवाई है, केराटिन या रिबॉन्डिंग करवाई है तो आपको अपने बालों की बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी, क्योंकि Smoothening करवाने के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाते हैं।
क्योंकि काफ़ी ज़्यादा केमिकल हमारे बालों पर यूज़ होते हैं, जिस वजह से हमारे बाल कमज़ोर हो जाते हैं। अगर आप अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे तो आपकी Smoothening भी ज़्यादा टाइम तक चलेगी और आपके बालों को कोई नुकसान भी नहीं होगा। टिक टैक पिन या फिर इस तरह की हेयर एसेसरी का यूज़ बहुत ही कम कीजिए। अगर कर, अगर आपको यूज़ करना है तो थोड़ी देर के लिए कीजिए, उसके बाद आप इसको निकाल दीजिए। जब आपने रिबॉन्डिंग करवाई है उसके बाद दो दिनों के लिए तो इस इन सभी चीज़ों का कोई भी आपको यूज़ नहीं करना है। ये सारी चीज़ें आप अवॉइड ही कीजिए, अपने बालों को बिल्कुल ओपन ही रखिए। तो गाइस Smoothening करवाने के बाद आप क्लिनिक प्लस शैम्पू या डव शैम्पू, ये सारे शैम्पू आप बिल्कुल नहीं यूज़ कर सकते। आपको प्रोफेशनल शैम्पू ही यूज़ करने हैं, ये बहुत ज़्यादा महंगे शैम्पू नहीं है। मैंने Smoothening करवाई है, मैं मैट्रिक्स के शैम्पू यूज़ करती हूँ। मैट्रिक्स का और बायोलाज का आप इनमें से कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल भी है, क्वांटिटी भी हमें इसकी अच्छी मिलती है। आप चाहे तो मास्क भी ट्राई कर सकते हैं। मास्क से हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ, सिल्की एंड सॉफ्ट हो जाते हैं। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं तब भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। हफ्ते में एक बार आप इसका ज़रूर यूज़ कीजिए। तो गाइज़ अगर आप ये सभी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी Smoothening काफ़ी लंबे टाइम तक चलेगी, आपको Hair fall नहीं होगा, आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। कम से कम दो सालों तक आपके बाल बिल्कुल सॉफ्ट, सिल्की एंड स्ट्रेट रहेंगे। होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। अगर आप Smoothening से रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वो सारी वीडियो देख सकते हैं। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो भी अच्छी लगी होगी। चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.